आज के आधुनिक युग में रेल,रोड व हवाई सुविधाएँ किसी भी शहर का भाग्य बदलने के लिए काफी है। 1714 में इस जगह के भौगोलिक व आर्थिक आंकलन के बाद ही बंगशों ने फर्रुखाबाद बसाया था। बंगशों ने यहाँ कर्मानुसार मोहल्ले बसाए, रेल व रोड का निर्माण कराया, पुल पुलियां बनवाए। कृषि बाजार तो पहले से था। कभी फर्रुखाबाद का सर्राफा, कपड़ा उद्योग व पीतल बाजार संपूर्ण भारत में अव्वल था। फर्रुखाबाद शुरू से कृषि प्रधान स्वतंत्र राज्य था। पहली बार भारत में गंगा के माध्यम से फेरी सर्विस प्रारंभ हुई। बोट द्वारा फर्रुखाबाद से कलकत्ता तक माल ढुलाई का कार्य शुरू किया गया। इसी जल रूट से विदेश व्यापार होता था। चौदहवीं शताब्दी में शमशाबाद से दिल्ली तक कच्ची रोड थी। शेरशाह सूरी ने दुर्भाग्यवश गुरसहायगंज तक ही ग्रांड ट्रंक रोड निर्मित कराया। अगर यह निर्माण फर्रुखाबाद से होकर जाता तो आज फर्रुखाबाद एक बहुत ही विकसित शहर होता। रोड के किनारे आसपास अनेकों सरायें बनवाई जहां बाहरी व विदेशी व्यापारिक गतिविधियां होती थी। बंगशों के समय चारों ओर पर्याप्त रोड निर्माण हुआ। सन 1880 तक यहां रेल नहीं थी। ब्रिटिश आगमन के बाद फर्रुखाबाद में रेलवे विकसित होना शुरू हुआ। दिल्ली से कलकत्ता वाया कानपुर रेल रूट शुरू होने के बाद फर्रुखाबाद का पिछड़ना शुरू हो गया। कारण स्पष्ट है, फर्रुखाबाद ब्रांच लाइन पर आ गया। ये branch line mind set Farrukhabad के विकास के नजरिए से टर्निंग पॉइंट था। नतीजतन फर्रुखाबाद की आर्थिक गतिविधियां कानपुर स्थानांतरित हो गई। ये थी फर्रुखाबाद की पहली अवहेलना। उन्नीस के उपचुनाव में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने डॉक्टर केसकर के विरुद्ध जीत प्राप्त की। डॉक्टर लोहिया ने गंगा नदी पर ब्रिज बनवाने का वादा किया। गंगापा हरदोई, शाहजहांपुर, बरेली व बदायूं जिलों तक आवागमन हेतु न तो कोई पक्की सड़क थी और न ही रेल यातायात का कोई साधन। चीन बॉर्डर नजदीक होने पर भी समुचित यातायात व्यवस्था न होने के कारण सेना को परेशानी उठानी पड़ती थी। ऑफ सीजन में पेंटून ब्रिज बनाया जाता था। फर्रुखाबाद के विकास कार्य हेतु विभिन्न जिलों से सीधे संबंध हेतु इस ब्रिज की महत्ता डा लोहिया समझ चुके थे। उन्होंने इसे सड़क व रेल दोनों को युद्ध स्तर पर बनवाने का वादा किया। मात्र दो वर्षों में रामगंगा व गंगा ब्रिज बनकर तैयार करा दिया। गंगापा पांच जिलों के दिल नहीं जुड़ते यदि यह ब्रिज नहीं होता। जिस समुचित विकास की बात डा लोहिया करते थे वह रेलवे ब्रिज बनने के बाद ही पूरा होना शुरू हुआ। बंगशों का सबसे बड़ा योगदान रहा कि यहाँ सिल्क, कैलिको छपाई, जरदोजी व पीतल उद्योग ने फर्रुखाबाद को विश्व पटल पर स्थापित किया। आलू यहाँ हमेशा ग्रामीण अर्थव्यवस्था की रीढ़ रहा है। भौगोलिक रूप से फर्रुखाबाद में रोड व रेल यातायात की स्थिति ठीक न होने के कारण यह क्षेत्र पिछड़ता रहा है। सन 2014 में नई सरकार के आने के बाद हाईवे बनने की आशा ने एक उम्मीद जगा दी थी, लेकिन चार चार विधायक व सांसदों के बावजूद हाईवे फर्रुखाबाद से छीन लिया गया। बस यही एक आस बची थी जो फर्रुखाबाद के पिछड़ेपन को दूर कर सकती थी। लगभग 150 वर्षों के बाद यह फर्रुखाबाद की दूसरी अवहेलना थी।
उद्धरण चिन्ह, आज जरूरत थी एक लोहिया की जो फर्रुखाबाद के साथ अन्याय न होने देता। आखिर क्या कारण है कि फर्रुखाबाद में डॉक्टर लोहिया के बाद यहाँ कोई भी विकास नहीं करा पाया? स्पष्ट है, हमारे विधायकों व सांसदों को अपने क्षेत्र की भौगोलिक व आर्थिक स्थिति की कोई जानकारी नहीं थी। फर्रुखाबाद को एक मास्टर प्लान की जरूरत थी, जिसे मोदी सरकार ने पटिया तोड़ अभियान के रूप में लागू करना शुरू किया।
यहाँ पर देखिए किस तरह से Bulldozer द्वारा ज़मीन
फतेहगढ़ से इसकी शुरुआत हुई। इसे अनधिकृत जमीन खाली कराने का अभियान बताया गया, लेकिन देखते देखते Bulldozer के खौफ से जनता की खामोशी इसे मास्टर प्लान तक ले गई। गोया की मास्टर प्लान अभी लागू नहीं है।
अब इस पर कार्रवाई
फतेहगढ़ फर्रुखाबाद में बाबा का Bulldozer ऐसा दहाड़ा कि शहर का संपूर्ण बाजार तहस नहस हो गया। बिल्कुल यूक्रेन का सीन सामने आ गया। ये सही है कि कुछ कब्जा भी था, लेकिन जिस जल्दीबाजी में तोड़फाड़ की गई उससे अगर दुकानदारों के नुकसान का आंकलन किया जाए और ये मान लिया जाए कि फर्रुखाबाद फतेहगढ़ में कुल मिला पाँच हजार दुकानें तोड़ी गईं। एक अनुमान के हिसाब से लगभग एक हजार करोड़ रुपया पब्लिक का नुकसान हो गया। दुकानदारी अभी लगभग साल भर तक नहीं शुरू हो पाएगी। चालीस प्रतिशत दुकानदार पैदल हो चुके हैं। सभी के पास बैंक लिमिट या किसी अन्य रूप में बैंक अथवा प्राइवेट कर्ज होगा।
एक हज़ार हुए हैं तो दो
क्या होगा इन दुकानदारों का? इनकी बर्बादी के नाम पर अगर शहर के सुंदरीकरण की बात की जाती है तो ये जन जन के साथ घोर अन्याय होगा। ऐसा वातावरण बन चुका है शहर जैसे मर गया हो। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन अवश्य दबाएँ।